Hello friends and dear students, आज का हमारा टॉपिक है Medicinal Chemistry थर्ड के यूनिट नंबर सेकंड से macrolide Antibiotics. और इस वीडियो में हम लोग macrolide Antibiotics का एक जनरल introduction, Chemistry उनकी structure, classification, mechanism of action, uses इत्यादि को in the reference of erythromycin, clarithromycin and azithromycin आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla, चलिए शुरू करते हैं। Macrolide Antibiotics भी हमारी पुरानी Antibiotics जो भी हमने अभी तक पढ़ी हैं उनके जैसे ही soil bacterias like Streptomyces species के बैक्टीरिया से प्राप्त की जाती हैं। साथ ही साथ ये नेचुरल और हमारी सेमी सिंथेटिक भी हो सकती हैं और ये macrolide Antibiotics भी बैक्टीरियल प्रोटीन की सिंथेसिस को इनहिबिट करती हैं। लेकिन जो शब्द है macrolide, इसका क्या मतलब है? Macrolide उन कंपाउंड्स को कहा जाता है जहां पर हमको एक मैक्रोसाइक्लिक लैक्टोन रिंग देखने को मिलती है और ये macrocyclic lactone ring macrolide compound में 12 या उससे ज़्यादा एलिमेंट्स कंटेनिंग या मेंबर्स कंटेनिंग होनी चाहिए, तभी हम उसे macrolide या मैक्रोसाइक्लिक लैक्टोन रिंग बोलेंगे। इसका मतलब क्या हुआ, साधारण शब्दों में तोड़िए, मैक्रो मतलब बड़ी, साइक्लिक मतलब साइक्लिक structure, और जहाँ पे लैक्टोन रिंग भी प्रेजेंट हो। लैक्टोन रिंग क्या होती है? जो कि कार्बोक्सिलिक एसिड के स्तर बनता है बट साइक्लिक फॉर्म में बनता है, उसे हम क्या कहते हैं, लैक्टोन रिंग कहते हैं। तो अभी हम इन दोनों structure को आगे आपको बना करके भी, जो बना हुआ है structure है उसमें दिखाएंगे भी, तो आपको और क्लियर हो जाएगा। एक चीज़ और समझने वाली बात है, जो Antibiotics हैं, macrolide Antibiotics हैं, वहाँ पर भी सेम चीज़ होगी, यानी कि मैक्रोसाइक्लिक लैक्टोन रिंग होगी, लेकिन ये मिनिमम 14 से 16 मेंबर्ड होनी चाहिए। 12 मेंबर्ड होती तो macrolide बोलते, बट ये जो हमारी रिंग है 12 से ऊपर होने पे बोलते हैं, 12 या 12 से ऊपर। लेकिन जो हमारी Antibiotics हैं, macrolide Antibiotics, वहाँ पर 14 से 16 मेंबर्ड मैक्रोसाइक्लिक लैक्टोन रिंग हमको देखने को मिलती है। और इसी के साथ ही साथ एक या एक से ज़्यादा डीऑक्सी शुगर्स भी यहाँ पर प्रेजेंट होती हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि जो macrolide हमारी क्लास है Antibiotics की, वो एक नेचुरल या सेमी सिंथेटिक प्रोडक्ट्स की क्लास है, जहां पर लार्ज 14 से 16 मेंबर macrolide लैक्टोन रिंग रहती है। साथ ही साथ डीऑक्सी शुगर्स भी रहते हैं, जैसे कि क्लैडिनोज और डी सोसामाइन, डिसोसामाइन और क्लेडिनानोज जैसे शुगर्स भी यहाँ पर प्रेजेंट रहते हैं, खास करके ये वाले शुगर्स जो कि अमीनो शुगर्स के रूप में होते हैं। तो एक अमीनो शुगर्स का होना यहाँ पर ज़रूरी है। अब इसकी Chemistry और structure की बात करते हैं। बहुत ही आसान सा structure है इसका, आपको देखने में खतरनाक लग रहा होगा, लेकिन आप बहुत ही आसानी से इसको बना भी सकते हैं और समझ भी सकते हैं। देखिए, ये जो आपके सामने रिंग structure दिखाई दे रहा है, इसको हम अगर ड्रॉ करना चाहते हैं तो हम कैसे करते हैं, ये आप ऐसे ड्रॉ करते और उसके बाद यहाँ से लाइन खींचते, यहाँ जाते, यहाँ जाते, फिर ऐसे जाते, ऐसे जाते और यहाँ ऑक्सीजन लगा देते, यहाँ पे कार्बन था, यहाँ ऑक्सीजन लगा के फिर वापस ऐसे। अब देखिए, इस रिंग सिस्टम की नंबरिंग जो है वो इस कार्बन से करते हैं, क्योंकि ये हमारा कौन सा कार्बन है, कार्बोक्सिल कार्बन है। तो यहाँ शुरू करेंगे तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 एंड 13, ठीक है। ये डबल बॉन्ड नहीं है, यहाँ पे अभी गलती से बन गया ये, ठीक है, थर्टीन, तीन तो कार-, तेरह तो कार्बन है यहाँ पर और एक ऑक्सीजन भी इसी रिंग सिस्टम का पार्ट है, तो यानी एक हेट्रोसाइक्लिक रिंग सिस्टम है। और टोटल ये जो रिंग सिस्टम आपके सामने बन रहा है वहाँ पे चौदह एलिमेंट्स जो है वो लगे हुए हैं। ये कौन सा एलिमेंट है हमारा, चौदहवां एलिमेंट है, तो टोटल चौदह एलिमेंट होने चाहिए जैसा हमने आपसे कहा था। अब ये बड़ी है, मैक्रो है, साइक्लिक है, इसलिए इसे हम कहते हैं मैक्रोसाइक्लिक रिंग। और इस मैक्रोसाइक्लिक रिंग में यहाँ पर आप इस फंक्शन पे देखिए, पहले कार्बन से ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है और ये ऑक्सीजन जो है फिर इस कार्बन से जुड़ा हुआ है। तो ये जो चीज़ बन रही है that is cyclic carbocyclic ester, sorry carboxylic ester form बन रहा है या फंक्शनल बन रहा है, इसी को हम क्या कहते हैं, लैक्टोन। तो इस तरीके के कहीं अगर आपकी फंक्शन में हो रिंग में तो उसे हम क्या कहते हैं, लैक्टोन रिंग। तो यहाँ पे लैक्टोन भी है और ये एक बड़ी मैक्रोसाइक्लिक रिंग भी है, तो इन दोनों को एक साथ जब हम लिखेंगे तो कहेंगे मैक्रोसाइक्लिक लैक्टोन रिंग। नेक्स्ट, यहाँ पर टोटल चौदह मेंबर है, मैंने अभी भी आपको बताया, तेरह यहाँ पे कार्बन है और एक क्या है यहाँ पर ऑक्सीजन है। इसके साथ ही साथ पांचवें पोजीशन पे और तीसरे पोजीशन पे देखिए ग्लाइकोसिडिक लिंकेज बन रहा है, इसको भी ध्यान दीजिएगा, ग्लाइकोसाइड लिंकेज है यहाँ पे, ठीक है। ग्लाइकोसाइड लिंकेज बिल्कुल वैसा है जैसे कि आपने पिछले Antibiotics में देखा था, और ये शुगर्स के मॉलिक्यूल हैं, जैसे कि एक शुगर हमारा अमीनो शुगर है that is D सोसामाइन शुगर, और दूसरा हमारा क्लेडिजोनोज है जो कि अमीनो शुगर नहीं है, नॉर्मल शुगर है, डीऑक्सी शुगर्स हैं, और ये दोनों शुगर्स के मॉलिक्यूल इस पे जुड़े हुए हैं। तो जनरली जो आपके सिलेबस में जो macrolides हैं उसमें आपको ऐसा ही तीसरे और पाँच, पाँचवें नंबर पर ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड बना करके शुगर्स के मॉलिक्यूल जुड़े हुए दिखाई देंगे। तो this is a general structure of the macrolides. और Chemistry की बात करें तो कुछ केमिकल कैरेक्टरिस्टिक्स हमको देखने को मिल रही हैं इस structure में, जो कि हर macrolides में देखने को मिलती हैं। एक तो बड़ी बात है कि एक बड़ा लैक्टोन रिंग लगा हुआ जिसे हम मैक्रोसाइक्लिक लैक्टोन रिंग कहते हैं। जनरली यहाँ पे बारह से सोलह एटम्स या एलिमेंट्स या मेंबर्स इसमें होने चाहिए। दूसरी चीज़ यहाँ पे एक कीटोन ग्रुप होना चाहिए जो कि नाइन्थ पोजीशन पे हमको दिख रहा है, नाइन्थ कार्बन पे आप देख पा रहे थे कीटोन ग्रुप लगा हुआ था, ये देखिए यहाँ पर ये, ये जो कीटोन ग्रुप है इसकी बात हो रही है। एक ग्लाइकोसिडिक लिंकेज अमीनो शुगर होना चाहिए, जैसा भी हमने आपको दिखाया था, कम से कम एक अमीनो शुगर यहाँ होना चाहिए और वो ग्लाइकोसिडिकली बॉन्ड बना करके। ये जो आपका डाई मिथाइल शुगर मोइटी लगी हुई है अभी अभी जो हमने देखी थी, वहां पर ये इस मोइटी की बात हो रही है, शुगर के साथ अमीनो शुगर है और ये यहाँ पर डाई मिथाइल अमीनो ग्रुप जो है वो लगा हुआ है। ये पोर्शन जो है हमारी ड्रग को बेसिक बनाता है और इसके पी के वैल्यू को जो है सिक्स से नाइन के बीच में लेकर के जाता है, जिसके साथ साथ ये सॉल्ट्स जो हैं वो बना सकते हैं और ये जो सॉल्ट्स हैं वो क्लिनिकली यूजफुल सॉल्ट्स होंगे जो कि हमारे शरीर में जाकर के एब्जॉर्प्शन वगैरह में फ़ायदा पहुंचाएंगे। ये, ये जो होते हैं जो हमारी ड्रग्स हैं ये macrolides, ये सब स्टेबल होती हैं एक्वा सॉल्यूशंस में लगभग रूम टेम्परेचर के ऊपर, और ये इनएक्टिवेट होते हैं by the acids base and heat. अगर हम एसिड बेस या हीट के साथ इनको लेके जाएंगे तो ये क्या हो जाते हैं, इनएक्टिवेटेड फॉर्म में इनका जो रिंग सिस्टम है वो ब्रेक हो जाता है और जो हाइड्रोक्सी ग्रुप लगा हुआ है इलेवेंथ पोजीशन पे वो लैक्टोन रिंग बनाने लगता है, जिसकी वजह से ये ब्रेक डाउन हो जाता है। नेक्स्ट अब classification की बात करते हैं तो जो इसका classification है मैक्रो मैक्रो लैक्टोन रिंग में जितने मेंबर्स हैं उसके बेसिस पे किया जाता है। यानी हमारी मैक्रो लैक्टोन रिंग जो भी हमने आपको दिखाई थी उसमें जितने नंबर ऑफ एटम्स होंगे उसके हिसाब से ही हम इसका classification कर सकते हैं। जनरली जो macrolides हैं वो 12 मेंबर, 14 मेंबर, 15 मेंबर या 16 मेंबर हो सकते हैं। 12 मेंबर वाले बहुत कम है, जैसे मिथाइल माइसिन का एक example आप ले सकते हैं। 14 मेंबर रिंग सिस्टम में दो तरीके के हैं, एक तो नेचुरल है erythromycin, इसमें भी erythromycin A, erythromycin B, erythromycin C, E T C, और सेमी सिंथेटिक है जैसे कि clarithromycin, डाइथ्रोमाइसिन, फ्लोरिथ्रोमाइसिन और एरिथ्रोमाइसिन जो है इसके एग्जाम्पल्स हैं। 15 मेंबर रिंग में भी एक सेमी सिंथेटिक एजेंट है that is azithromycin, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। आज के समय में कोरोना के टाइम में तो और ज़्यादा इसका प्रयोग हो रहा है। अभी हम इसका structure वगैरह भी देखेंगे। अगला जो है हमारा मेंबर्ड सॉरी 16 मेंबर्ड रिंग जो कि है स्पायरामाइसिन, ये कि एक अच्छा example है 16 मेंबर रिंग सिस्टम का। तो ये सब जो है macrolide के क्या है classification. अब बात करते हैं mechanism of action की। तो मैंने पहले ही कहा कि ये भी हमारे जैसे अमीनोग्लाइकोसाइड्स हमने देखे थे वैसे ही ये भी क्या है एक प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर्स हैं, लेकिन एक अंतर है यहाँ पे, ये 50 S sub unit of ribosomes, bacterial ribosomes पे अटैच करते हैं या वहाँ पर जाके अटैक करते हैं। एक चीज़ समझिएगा, पहले नॉर्मल फंक्शनिंग समझिए कि जब आपका जो डीएनए है उसमें ट्रांसक्रिप्शन होती है, ट्रांसक्रिप्शन होने पर मैसेंजर आरएनए जो है एक आते हैं और ये मैसेंजर आरएनए जो है वो थर्टी एस और फिफ्टी एस सब यूनिट के बीच में जुड़ जाते हैं, कहाँ पे, राइबोसोम्स पे जुड़ जाते हैं। इसके बाद हमारे टीआरएनए जो होते हैं जिनके पास एक अमीनो एसिड होते हैं, ये अमीनो एसिड लेकर के टीआरएनए लगातार ट्रांसफर आरएनए आते रहते हैं और इस पोजीशंस पे अंदर जाते हैं जहाँ पर ए साइड पर ये ट्रांसफ़र कर देते हैं अपने पास जो अमीनो एसिड है वो यहाँ पर ट्रांसफ़र कर देंगे, अटैचमेंट करेंगे और फिर चले जाएंगे, यहाँ से बाहर निकल जाएंगे। फिर दूसरा टीआरएनए आएगा, यहाँ पे जाएगा, एक और जोड़ेगा और इस प्रकार से लगातार जो है वो अमीनो एसिड जोड़ करके एक लंबी चेन जो है प्रोटीन की बनाते हैं और फिर पॉलीपेप्टाइड चेन का फॉर्मेशन हो जाता है जिसे हम कहते हैं प्रोटीन सिंथेसिस हो रही है। लेकिन जो हमारी आज की ड्रग है macrolides, जो हमारे Antibiotics हैं, वो आ करके यहाँ पर जो ये पी साइट है जहाँ पर ट्रांसफ़र हो रहा था इस पोजीशंस पे आकर के अटैक करते हैं, जुड़ते हैं, जिसकी वजह से ये जो अमीनो एसिड का ट्रांसफ़र होता है या आप कह सकते हैं जो ट्रांसफ़र आरएनए आ रहे थे इनका ब्लॉकेज हो जाता है और ये अपने अमीनो एसिड्स का जो ट्रांसफ़र कर रहे थे वो नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से प्रोटीन सिंथेसिस जो होती है बैक्टीरिया में इनिबिट हो जाती है। अब इसी को हम लोग लिख भी सकते हैं कि ये इनिबिट करते हैं प्रोटीन सिंथेसिस को by the irreversibly binding to P site. This is the P site. P site पे क्या करते हैं, आकर के बाइंड करते हैं फिफ्टी एस सब यूनिट पर बैक्टीरियल राइबोसोम के, जिसकी वजह से ट्रांसलोकेशन स्टेप्स जो होते हैं प्रोटीन सिंथेसिस में, जहां पर पेप्टाइड चेंज का इलोंगेशन हो रहा था उसको क्या कर देते हैं, इनिबिट कर देते हैं, जिसकी वजह से प्रोटीन सिंथेसिस इनिबिट हो जाती है और बैक्टीरिया की क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है।
सिंपली हम लोग कह सकते हैं कि macrolide जो Antibiotics हैं वो इनहिबिट करते हैं राइबोसोमल पेप्टाइड ट्रांसफरेज एक्टिविटी को, जिसकी वजह से प्रोटीन सिंथेसिस का क्या हो जाता है, इनहिबिशन हो जाता है। अब बात करते हैं कुछ जो आपके सिलेबस में तीन ड्रग्स हैं उनके structure एंड यूजेस की। तो erythromycin का structure बिल्कुल वही है जैसा अभी हमने बनाया था, सेम वैसा ही है। दो शुगर मॉलिक्यूल हमने लगाए हैं, पेप्टा-, ये ग्लाइकोसिडिक लिंकेज है यहाँ पर, केवल कुछ थोड़े से अंतर से आपको देखने को मिलेंगे, वो हमें समझने होगा। erythromycin जो पहली बार आइसोलेट किया गया था स्ट्रेप्टोमाइसिस एरिथ्रोरस से, और ये जो बैक्टीरिया थे इसी से इसको आइसोलेट किया जाता था स्टार्टिंग या वहीं से इसको हम कह सकते हैं कि इसका ओरिजिन वहाँ से हुआ। नेक्स्ट, अब यहाँ पे समझने वाली बात क्या है कि ये जो structure आपको दिख रहा है macrolide का, इसमें इस पोजीशन पे जो हमारा, अ, बारह नंबर का पोजीशन और इस शुगर में जो ये पोजीशन है, इन दोनों पोजीशंस पे हम डिफरेंट डिफरेंट सब्स्टिट्यूशन, थोड़ा बहुत सब्स्टिट्यूशन, थोड़ा बहुत चेंज है, जिसकी वजह से हमको erythromycin ए, erythromycin बी और erythromycin सी प्राप्त होती है। तो आर वन जो है अगर ओ एच हो और are to अगर ओ सी एस थ्री हो तो एक नेचुरल erythromycin ए जो है हमें प्राप्त होती है। अगर जो erythromycin बी है वहाँ पर आर वन और are to में अंतर क्या है कि are to तो सेम ही है, यानी, यानी कि ओ सी एस थ्री यानी कि मेथॉक्सी ग्रुप लगा हुआ है, लेकिन जो आर वन है वो सिंपल यहाँ पे हाइड्रोजन हो जाएगा, ओ एच ग्रुप यहाँ से रिप्लेस कर दिया जाएगा। erythromycin सी में यहाँ पर भी ओ एच है और यहाँ पर are to में भी ओ एच है, दोनों जगहों पर ओ एच ओ एच हो जाए तो उसे हम क्या कहेंगे, erythromycin सी कहेंगे। सेम ये structure जो है आपको मिलता है। erythromycin जो है वो बहुत ज़्यादा यूजफुल एक ड्रग है जो कि बहुत सारे bacterial infections like skin infections, respiratory tract के इन्फेक्शंस, क्लेमेडिया के इन्फेक्शंस, पेल्विक इन्फेक्शंस जो डिसीज़ होती हैं वहाँ पे, और सिफेलिस इत्यादि जो कि सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीज़ है, ऐसी जगहों के इन्फेक्शंस में जो है इनका प्रयोग किया जाता है। और ये मेनली ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया पे बहुत ज़्यादा ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है, बट कुछ, अ, bacteria of gram negative bacteria पे भी एक्शन अपना शो करती है। दूसरी हमारी है clarithromycin. clarithromycin जो है, सॉरी, clarithromycin जो है वो एक सेमी सिंथेटिक ड्रग है फ्रॉम the erythromycin. और यहाँ पर होता क्या है कि जो सिक्स पोजीशन ऑफ, uh, erythromycin था, this one the six position, इस पे जो हाइड्रोक्सी ग्रुप है इसका मिथाइलेशन कर देते हैं, यानी हाइड्रोजन हटा करके मिथाइल ग्रुप लगा देंगे। और जैसे ही इसका मिथाइल ग्रुप आप लगाओगे आपको जो ड्रग मिले, बाकी सारे सेम सेम structure रहेगा, केवल यहाँ पर सिक्स पोजीशन पे, अ, मेथॉक्सी ग्रुप लगा देना है, जि-, जिसको हम क्या कहेंगे, six methyl ester of erythromycin, और आपको क्या मिल जाएगी, clarithromycin. यानी ये एक सेमी सिंथेटिक ड्रग है जो कि erythromycin से सिर्फ इस पोजीशन पे चेंज करके हमको प्राप्त हो जाती है। आप कह सकते हैं erythromycin ए में चेंज करके, ठीक है, आप इसको ए भी लिख सकते हैं, erythromycin ए में चेंज हो रहा है। नेक्स्ट, जो ये ड्रग प्राप्त होती है इसका हमने क्यों बनाया, इसका फ़ायदा क्या है हमें कि यहाँ पर इसका एब्जॉर्प्शन जो होता है वो erythromycin से ज़्यादा अच्छा होता है, साथ ही साथ यहाँ पर कम गैस्ट्रिक इरिटेशन भी होती है, जैसा कि erythromycin खाने पर गैस्ट्रिक इरिटेशन होती है, लेकिन clarithromycin में ये चीज़ नहीं होती। ये भी जो है सेम erythromycin जैसे ही यूज किए जा सकते हैं, जैसे कि आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस हैं, बैक्टीरियल ब्रोंकाइटिस है, निमोनिया की कंडीशन है, स्किन और सेक्सुअल इन्फेक्शंस हैं, और या फिर एटिपिकल माइकोबैक्टीरिया के ट्रीटमेंट में सबसे एक्टिव macrolide के रूप में इसका प्रयोग जो है वो किया जाता है। नेक्स्ट वन हमारी तीसरी जो आज की ड्रग है वो है azithromycin. Azithromycin is also a semi synthetic drug from the erythromycin. बस अंतर क्या है कि ये जो आपका रिंग सिस्टम है, इस रिंग सिस्टम में हम लोग जो है एक तो नाइट्रोजन हेट्रोसाइक्लिक सिस्टम डालते हैं, दूसरा जो है यहाँ पर कार्बन की संख्या बढ़ा देते हैं। तो टोटल ये 15 मेंबर रिंग सिस्टम हो जाता है, जो पहले 14 था वो अब क्या हो जाता है 15, यानी एक जो है कार्बन को हटा करके नाइट्रोजन लगाना है और एक सी एच टू ग्रुप क्या कर देना है यहाँ पे बढ़ा देना है। तो जब ये रिंग सिस्टम थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, पंद्रह से पंद्रह मेंबर्ड हो जाता है, तो उसी को हम क्या कहेंगे azithromycin. बाकी सब कुछ सेम है, यहाँ तक कि शुगर वगैरह भी सब कुछ यहाँ पर सेम लगी हुई है, बिल्कुल वैसे ही जैसा कि azithromycin में सॉरी erythromycin में लगी हुई थी। तो हम कह सकते हैं कि is a semi synthetic broad spectrum anti sorry acid stable 15 membered ring with nitrogen, यहाँ पे नाइट्रोजन भी है। और ये जो है ये भी बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है सेम एज एरिथ्रोसाइज की आपका रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस हैं जैसे कि ब्रोंकाइटिस है, मिडिल ईयर के इन्फेक्शंस हैं, निमोनिया है, स्ट्रेप थ्रोट्स हो रहा है, यानी कि अगर आपके थ्रोट में इन्फेक्शन है, आजकल जब कोरोना के टाइम में अगर किसी को थ्रोट में इन्फेक्शन होता है तो सबसे पहले azithromycin लिया जाता है। स्किन और सेक्सुअल इन्फेक्शंस हैं, किसी को खांसी वगैरह की प्रॉब्लम्स हो रही हैं जिसमें गले में थोड़ा सा प्रॉब्लम आती है तो उस कंडीशन में erythromycin जो है वो दी जाती है। तो ये सब इन्फेक्शंस हैं जहाँ पर हम लोग इनका प्रयोग कर सकते हैं। तो ये था आज का हमारा टॉपिक जहाँ पर हमने macrolide Antibiotics को बहुत ही आसान तरीके से समझने की कोशिश की है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, चैनल पर नया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में मुझे लिख करके बताइएगा कि क्या आप macrolide Antibiotics का सार पढ़ना चाहते हैं। अगर पढ़ना चाहते हैं तो ज़रूर लिखिएगा, अगर कमेंट आएगा तभी मैं बनाऊंगा, नहीं तो नहीं बनाऊंगा। <laughs> तो इसका जो PDF का लिंक है डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।